संगीत की देवी सरसोथी के साक्षात स्वुरूप जिनकी सुर्ष साधना के समक्ष पूरा संगीत चगत नतमस्तक है और जिने सभी सम्मान पूरवक लतादीदी कहते हैं हमारा सौभाग है कि सुर सामरागी लता मंगेशकर जी साजा कर रही हैं मीठी बातों और सुरीली यादों को 28 सिदंबर वो तारीख जो लता जी के जन्द की तारीख है जो हम सभी की अपनी लतादी के चन दिन की सुरीली यादकार बन जाए दिरी सभी संगीत प्रेमियों की ओर से आपका बहुत-बहुत स्वागत और हार्दिक अभिनंदन है नमस्कार लतादी कोशिश क्या आप तो जो कुछ भी कहेंगी आपका हर शब्द हमारे लिए बहुत खास माइने रखता है और आपके यादों में तो इतना कुछ है कि हम जितनी भी बातें आपसे सुनेंगे वो हमारे लिए कम ही पढ़ेंगी देदी आपका वो शुरुवाती दौर था जब आपकी मुलाकात हुई गुलाम हैदर सहाब से तो बातों का सेसला यहीं से शुरू करते हैं तो आप मुझे बैठी थी मुझे कुछ मालूम नहीं था वो मुझे कहने लगे के लगा तुम मेरे साथ चलो और हम लोग यहाँ से मालाग जाएंगे बामबे टॉकीज में मैं वहाँ एक टुचर कर रहा हूँ उसके यह हम गाना करेंगे तो हम लोग स्टेशन पे खड़े थें तो उन्होंने एक दबबा था उसके उपर लए पकड़के उन्होंने मुझे कहा के यह गाना गाओ और फिर उन्होंने गा के बताया दिल मेरा तोड़ा और मैंने वहीं गा के बताया तो उनको बहुत अच्छा लगा और कैने लगे चलो अब तुम फिर हम लोग गए वहाँ और तो हमने दो गानों के रिया सकी चुकि उनको बहुत चल्दी पाकिस्तान जाना था तो फिर उन्होंने उस पिक्टर के गाने रेकॉर्ड की शायद पहला गाना था मेर मुकेश भहिया का जो गाना बहुत चला था उस जमाने में अमरेजी छोरा चला गया तो वो गाना पहले रेकॉर्ड हुआ फिर उसके बाद दिल मेरा तोड़ा फिर और गाने थे तो वो तब गाने के बाद मुझे फिर और लोगों ने वहाँ सुना जैसे अनिल विश्वाजी थे और खेमचंद प्रकार जी थे और फिर उनके गाने मैंने गाए फिर शाम सुंदर जी ने सुना फिर उन्होंने बुलाया इस तरह मेरा प्लिवेक सिंगिंग का ये सफर शुरू हुआ अनिल विश्वा जी के साथ एक से बढ़ कर एक गाने आपने किये हैं उस समय अनोखा प्यार फिल्म बहुत अच्छी भी थी उसके गाने बहुत अच्छे थे एक दिल का लगाना वाकी था एक गाना था एक छोटी चोटी बाते समझाते थे अत्या लगता था बहुत और तजार से मेरे साथ बात करते थे जयसे कोई घरकाई हो वहांस मैंने कुछ तिखा मस्रू गुलाम हाधर साहब से भी कुछ तिखा उसके बाद नौशाचा अब के साथ काम किया तो उन से भी मैंने काफी बा बहुत आतिस तो वो मैंने इन सब लोगों से सीखा है। पर मुझे कुछ लोगों ऐसा सिखा रहा कि जैसे मासर गुराव अजर साम ने कहा कि लटा तुम जब गाना गाती हो तो तुम पहले ये सोचो कि ये गाना कौन गा रहा है। सिटेशन क्या है रोना है या अखना है या लालबाई है या जो भी है तो तुम इमेजिन करो के ये मैं ही गा रही हूं करेक्टर मेरा है मैं उस गलेक्टर में जाके गारे. मैं तो सीख रही थी न ते मुझे दान आठा कि यह मुझे करना चाहिए, यह करना चाहिए. और फिर मैंने अरदु भी सीखी ही. हिंदी तो मैं सीखी रही थी. और मैं बिल्कुल मराठी भातावरान से आयी थी. उस वक्त तो फिंदी की किताबे मुझे मेरे मास्टर जी थे लेक्राश शर्मा उनका नाम था और उन्होंने कहा किया कि मुझे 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 प्लिम्चंडी की किताबे लाके दी और कुछ ट्रांसलेशन जो होते हैं बंगाली किताबों के तो वो भी मुझे शर्दबावू की किताबे लाके दी मतलब मैं उनसे यह सीखती रही और मुझे अभी तक याद है कि मैंने फिंदी का मतलब जो पहली किताब पढ़ी थी वो थी निर्वला अच्छा अच्छा लेंटरी जी हाँ फिर उने मुझे कर्मभूमी जर्मभूमी मतलब जो उनकी सब किताबे थी वबन वगरा वो सारी किताबे लाके वो कहते से पढ़ो और फिर तुम दिखो के कौनसी किताब पढ़के तुमें कौनसा क्यारेक्टर कैसा लगा और यह अठी है यह ठीक नहीं है यह तुम मुझे लिख के वरता तो वो मैं ट्राक्टिस करती थी और उसमें मैंने काफी अच्छा यह किया था कि वो खुश होते से तो इस तरह से मैंने कोशिश की है कि मैं जिस भाषा में गाओं बराबर उसका मतलब आए और वो सुनने वाले यह कहें कि आरे यह बिलकुल सही गा रही है सबसे बड़ी चीज तो यह होती है कि आपने अगर बंगाली गाना गाया तो बंगाली लोगों को यह लगना चाहिए कि आदि यह कोई बंगला लटकी है तो यह मैंने ज्यादा हर भाषा में कुशिश की है और मैंने 26 भाषाओं में जाया है जी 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 और हर भार्षा में आपने इस तरह से गाया है जैसे की लोगों के लेगे के अपनी जबान है जी कोशिश तो यही की है और काफी लोगों ने मुझे कहा भी है के आपने महुत अच्छा रहा है बराबर लगता है बंगाली लोग तो मुझे ही कहते हैं, मतलब मेरे हैं कि लड़का था बंगाली, बहुत यंग लड़का था, उसने मुझे कहा कि मेरी माम मुझे कहती थी कि लाता बंगाली आचे, बंगाली में, तो उसको यही मारूम था कि मैं बंगाली लड़की हूँ, तो उससे मैं बंगा तो कोशिश मैं देखी है, हाला कि सब भाषाओं में मैं बोलती नहीं हूँ, पर कोशिश जरूरूर करती हूँ. इसलिए तो पूरा भारतवश आपको अपना मानता है, हार कोई कहता है कि ये हमारे हांकी है. इसलिए मानता है जो अभनेत्रियां उस समय कि वा करती थी बात की जिनके लिए आपने गाने गाए. सबका यही कहना था, कि लटा जी का गाना अगर है तो अभिने की जरूर्वत उतरी नहीं है, क्योंकि वो शब्द सुनने के बाद अपने आप अभिने हो जाता है. अभिने कहीं पड़ा था, नली जैवन जी ने बात कहीं था, उन्होंने कहा था कि गानों को सिर्फ गुनगुना दीजिए, गाने के भाव अपने आप आप आजाते हैं. मैं गाने से पहले पूछती थी कि गाना कौन गा रहा है, उस सब तो इन लोगों के नाम थे, मदुवाला, मीना, कुमारी, नर्गेश, मतलब ऐसी तालपांच गेती थी, इनका नाम जादा आता था, तो मतलब थे से कि मैं ये मीना जी गा रही है, या ये शायरा बानू है, मैं कोशिश करती थी कि वो जिस तरह से काम करती है, उस तरह से मैं गाना भी गाने की कोशिश करती है, ताके लोगों को ये लगे कि वाकरी मीना कुमारी गा रही है या और कोई आर्टिस का रहा है, और उससे क्या होता है, कि मुझे अंदर से अच्छा लगता था, सुकुन म मैं खुछ कोशिश कर रही हूँ और उसमें मैं कामियाब हो रही हूँ दिरी ये लोग आप सी मिलते हो गे प्रेर कुछ का भी गारी जी के घर मेरा नजाना काफी था वो कभी कवहार आती थी और नर्गिज जी के साथ बहुत अच्छा था और नर्गिज जी मिना कुमार जी मदुवाला साहरा जी मतब ये सब चुके मैं यूसुप भाई मतब दिलिप कुमार जी को अपना भाई मानती हूँ उनको राची बाँ दिये मैंने तो उनके हावे आना जाना या उनका मिलना हो तो कई मरतवा थाहरा जी रिकॉर्डी में आके बैटी थी जाया बच्चन जी भी आके उन्होंने जब अभिवान पिक्चर की थी तो उसमें उनको प्लिवैक सिंगर बताया था तो उनका गाना एक था जिसमें वो प्लिवैक गा रही है और वो गाना मैं कैसे गाती हूँ ये देखने के लिए उनको जिसके श्मुखर जी साब में बुलाया था उनका के आप आईये और आप खुद देखिए के लता कैसे खड़ी होती है कैसे गाती है और कपड़े उनके किस ताइब के होते हैं तो पिया बीना पिया बीना गाना था मेरा उसमें वो बैठी रही देखती रही और जब मैंने पिक्थर देखी तो उस गाने पे उन्होंने बड़ी बॉर्डर वाली साडी पहनिया है जैसे मैं पहनती थी पदलू भी मेरी तरह लिया है और जाते बड़ी मैं जैसे एक्षन करती हूँ मेरे तो नचरल होते हैं पर उन्होंने बिल्कुल धान से देख के वैसा ही किया था तो मैंशों मुझे पता चला कि यह क्यों आके बैची थी नचरल साब बहुत ही अथे मिज़ी दरेक्टर थे इसमें कोई शर्त में और वो भी मुझे बहन कहते थे और हमेशा कहते थे कि तुम जब ही आती हो बाद करती हो कैसे लगता है मेरी चूती बहनाई है अब से वाद करे तो वो बहुत प्यार से मिलते थे और नचरल साब के घर में जया करती थी मुझे कहीं भी आवाड मिलता था कुछ भी होता था तो वो सब चो पहले वहां पहुँच जाते थे और एक खार मुझे पहलाते से और बहुत खुश होता थे लखनो में मुझे आवाड मिला था अवद का तो अवद रत में शायद उसका नाम था तो नचरा साब आए मेरे साथ मैंने का नचरा साब आप लखनों आएंगे का ज़ने बिलकुल वो मेरा शहर है मेरा गाओ है मैं वही का हूँ आब वहाँ तुम्हें आवाड मिल रहा है ये एक तखा से मैं ये समझता हूँ कि मेरा सब मान हो रहा है तो मैं जरूर आऊंगा और आए वो हमारे साथ रहे और मुझे सब जगे ले जाते थे स्टेज पे सबसे पहले बात की उन्हें और बहुत प्यार करते थे जी बहुत अच्छे इंसान भी थे हो लिए मैंने उनका सबसे पहले गाना गाया था जहनाई पिक्चर ठीशाथ मैं शमशाद मही गीता दत हम सबने मिलके एक कोई और लड़की थी कि बाधा ख़ने गॉम्हें खाना गाया है था जिवाने की रेलfiction। तो से आप ने वीत इस्थी ख़िमी एक दो कारियू खाई थि ती मैंने उनकी चीड़ी की पिच्छर गायी थी। उससे भिए गानी गाया थे। अनने सबसे हो अच्छी पिक्चरती ऐता है अलबेला जिसके सब गाने चवें आपने साहरे हैं। तो अनने में अख्राइब कोई गाने गाने क्लिए हैं। जर्यते हदो कि इसे लगता सी हृती हैं। तो वो भी अलब स्टाइल के मिल्जी डिरेक्टर थे अपना काम कैसे करना के यह उनको मानूं ठा और वो करते थे अगर उनके बारे में सुनाए कि बड़े मुश्किल अंकीत कारुआ करते थे वो सज्जात हुसें साब की बाथी मत की वे कमाल के मिल्जी डिरेक्टर थे और बहुत अच्छे इंसान थे और उनको मिलके कभी आदी सीरियस हो इन सता था हां साथ के बुराइर होता था ऐचे वसी बाते करते थे और तब देखते थे कैसे में कहीं अर्टर भड़ा जाती कि मुझे उनका स्टाइड बहुत दग्श्किल लगता था रह एं और वो हसते रहते थे यह ये बहुत आर करते थे बहें जो आए और भगश और मुझे बात मेरे लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा था, वो था दिल रुगा, पर बहुत रुद की बात यह है, कि उनको जादा फिल्मे नहीं नहीं है, मेरे अपनी पूरी लाइफ में छे या साथ फिल्में की है, उसमें एक फिल्में जिसमें नूर जहां दी थी, जब भी फॉर पार्टिशन, वो उन्होंने उनके साथ भी काम किया था, और मैं नूर जहां जी को बहुत ही मानती हूं, शेगर सहाब और नूर जहां जी, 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 जी. नयुहाना पड़ेगा वह गाना जादा चला वह बहुत ही सुंदर गाना रशनाजी चीक्छे उए थे वह बहुत अच्छे दिल्रुबा बजाते थे अर है जानकाज थे टीके हुए थे तो उनके गानों में हामेशा कुछ क्लासिकल का ये धलत दिखती थी तो उन्होंने वह शर्मा जेने बनाई थी, उसके गाने भी आप देखिए, तेरी जाने ना दूंगी, संसाल इसे भाग देखिए, तब क्या अच्छे अच्छे गाने उन्होंने बनाएं, तेरी हमें कहीं पढ़ा था, कि सचिंदो बर्मन साहब ने कहा था, कि हमें आपका साथ, यानि लटा जी हमारे साथ हूं, और हो हमारे साथ तबला, बस फिर हमारा कबाल देखिए, और सच्छे उन्होंने कमाल कर दिया उन सभी गीतों में, जिन गीतों में आप उनके साथ रहीं, वो तो मुझे बेटी कहते थे, वहांने बहुत प्यार करते थे, घर में मुझे खाने पे बुलाते पाङ जिया और 500 करते थे उनके मैंने काफी गानेका यज उनका अपना काइब माला साइब याद होनौता हेमारण कुमार गनुझेन, मैंन काती entered nothing. में उनको मिली तब से वुजे तो थी तो भाहिं हैी कह ज़ते है हेमारण के ग़र जाना मेरा बहुत होता था और वो हमारे यहां के थे, बहुत सजन, बहुत अच्छे इंसान थे जी दी दी, ते संगीतकार और गायक के रूप में वो अलग-अलग आपने किस नजिर से देया? जाते थे वो बहुत अच्छा, पहले तो वो गाते ही थे, और फिर बाद में उने मुझिक दिया, और उनका 20 सादवाद मुझिक बहुत अच्छा था, वो एक अलगी आदमी थे, उनका बात करने के स्टाइल, बहुत अपना पंथा, मेरे घर आते थे तो दर्वाजे से के लिए कौफी लो, सब बेटे से मीना उशा, सब के साथ अच्छा था उनका, मेरे घर में, बहुत बाले इंसा, बीदी हमंदा का वो गाना इस साल बाद फिल्म का, जिसके लिए उन्होंने तीन महीने तक इंतजार किया, सुना है कि उन दोनों आप बीमार थी, और इसलिए उन्हें तीन महीने तक इस गाने के रिकार्टिंग के लिए इंतजार करना पड़ा, और ये गाना है भी बिल्कुल अलग सा गाना है, बहुत अच्छा गाना था, जी, जी, महल में जो आपने गाना गाया था, खेमचंद्रकार जी के संगीत ने दिर्शन में आएगा आने व चलता है कि है जुकाम, पर वो गाना बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा था, बहुत संदर गाना था, उसके सब गाने अच्छे थे, पर उसका गाना चला, जो वादा किया, उन्युहाना पड़ेगा, वो गाना ज्यादा चला, पर पाँछू लेने दो बहुत ही संदर ग वो बहुत अच्छे दिल्रुबा बजाते थे और शक्त्रिय संगीत ये जानकाल थे लिए थे तो उनके गानों में हामेशा कुछ क्लासिकल का ये जलत देखिती तूके उन्होंने वो एक टिक्चर थी ना जो केजार शर्माजी ने बनाई थी उसके गाने भी आप देखिए त कि सचिंदो बर्मन साहब ने कहा था कि हमें आपका साथ यानी लता जी हमारे साथ हूं और हो हमारे साथ तबला बस फिर हमारा कबाल देखिए और सच्मुझ उन्होंने कमाल कर दिया उन सभी गीतों में जिन गीतों में आप उनके साथ रहें यो तो मुझे बेटी कहते हैं उनके भॉप काफी गाने और उनका अपना एकस्कायल था। बहुत ही सुन्दाब हेमन कमार जी के साथ की को याद होगा? हेमन कमार जी को याद हो गाद हो गाना जब मैं उनको जा तब सर्मन्हे टो बहुत होता था। सेमंदा आके घजाना मेरा बहुत होता था और वो अमारे आँए थे थे बहुत सञ्चन बहुत उच्छे इंसान थे संगीतकार और गायक के रूप में वो अलग-अलग आपने किस नहीं से दे दे रहा जाते थे वो बहुत अच्छा पहले तो वो गाते ही थे और फिर बाद में उन्हें मिजिक दिया और उनका 20 सालवाज मिजिक बहुत अच्छा था वो एक अलगी हादमे थे इनका बात करने के स्टाइल और बहुत अपना पन था मेरे घर आते थे तो दर्वाजे से आवाज आती थी लाता काफी बहुत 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 बाले इंसान तो दीदी हेमंदा का वो गानभी सालवाद फिम का जिसके लिए उन्होंने तीन महीने तक इंतजार किया सुना है कि उन्दुनों आप बिमार थी और इसलिए उन्हें तीन महीने तक इस गाने के रिकार्डिंग के लिए इंतजार करना पड़ा और ये गाना है भी बिलकुल अलग सा गाना है बहुत अच्छा गाना था जी जी महल में जो आपने गाना गाया था खेम चंद्रकार जी के संगीत ने दिशन में आवाज में डाला था बहुत प्रभाविट थी उससे कुछ याद है आपको मदमती फिल्म के बारे में मुझे सर्जिदा ने कहा था सर्जिदा मेरी नजर में बहुत महान मिजिक डिरेक्टर थे और उनको जो सूचती थी बाते और उनको आसाम का फोप याद था जी जी मैं झाल शुचं फोप उनको बहुत याद था तो वो गानों में बहुत अच्छी तारस्टे उसका इस्तमाज करते थे और गाने बनाती थे मुझे उनके सबी गाने अच्छी लगते थे कोई भी प्रिच्चर हो कोई भी गाना बनाए वो मुझे उनका मुजिक हमिशाद था तो बहुत अच्छा था रिजनाद के साथ उनना बहुत अच्छा था रिजनाद ते एक महाराशी विक्टर बनाई थी सुन भई उसका मुजिक उन्होंने चालिजा से कर वाया था तो बहुत घर आना जाना कई मरतबा आके बैठते थे मेरे यहां और हैमन दादा वो भी आते मतलब पहले जिते मिजिक डिरेक्टर्स या सिंगर्स वगारा थे उनका मिलना जुलना साथ में बहुत होता था और सब खुश हो के जाते जैसा नहीं कि मतलब हम लोग कही मरतबा से कथे बैठते थे कुछ खाने की चीज़े मनवाते थे वहां आज मेरे घर हुआ तो फिर कल मतलब इस तरह से हम लोग मिलते थे आज क्या है मैं अब फिर मिंदस्री से काफी दूर होगी हूँ तो मभवान जाने कैसे लोग मिलते जुलते हैं तो मिच्वा जो था मुझे लगता है शाय दासाम और बेंगल मिक्स ऐसा था तो मुझे उन्होंने वो जो ओय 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 था उ मैंने का ठीक है मैंने उनको गा के बताय तो उन्हें तो उन्हें रिखा हा ऐसा ही तही और वो गाना उसी तदह हुआ और मुझे लगता है था और उसमें आजा रे परदेशी तो बहुत ही हुआ उसके सारी गाने हीच थे घरी घरी में और दिल धड़के और दूसरा एक मेर मुकेश जी के साथ आपकी बहुत सारी आने है और बहुत ही तो उनसे जुली हुई कुछ से यादे है मुकेश भया ने मुझे फर्स टाइम सुना था वोही जो उनका गाना में ने उनके साथ गाया था मासुकुरा मैदर साब का अब दरने की कोई बात नहीं अंग्रेजी छोरा चला गया यह हम दोनों का गाना था उसके बाद वो क्या करते थे कि जहां वो गाने राते थे न उ मुझेश भया ने कहा था तुम को नशा साब ने बुलाया है तुम चलो मेरे साथ हुआ थे और मुझे ले गए नशा साथ के हाँ और मैं जा के नशा साब से मिली और उन्हें कहा कि हमने आपका ठोड़ा सा गाना सुना है और आपकी सब लोग तारीफ करते हैं और हम भी पि आप मताईए मैं आजाओंगी तो उनको ठोड़ा शब था कि मैं माराथी हूं और शायर प्रॉराम सेशन चीज नहीं हो मैं जे कहा कि आप कहा गा रही हैं तो मैंने का लाहु पिक्चर में गा रही हूं शाम सुंदर जी के साथ हूं उसमें काफी गाने गा रहे हैं तो उनने कहा कि कोई गजल गाई है आपने मैंने का दो है उसमें तो कहने लगे आप हमें सुना ये ना पैसी है वो तो मैंने गा के सुनाया देखियो मैं कुछ जानती नहीं थी उसक मैं बिल्कुल नहीं नहीं प्ले रख देने आई तो उननने कहा कि हम को सुना ये ना आप हम मैंने पहली पिक्चर उनकी गाई थी दुलारी दुलारी के बाद देखिये मैंने उनकी पिक्चर उनकी गाया था अंदाज अंदाज आई थी मैंने पहला गाना किया था उनका उठाए जा उनकी सितम ये गाया था और फिर जादू ही हुई उनकी पिक्चर और काफी मैंने उनकी गाने गाने उसके बादी पर मुझे उनके आमर के गाने बहुत अच्छे लगते हैं खास दोर पे मेरा गाना था जाने वाले से मुलाका होने पाई वह बहुत अच्छा लगता है थोड़ा क्लैसिकल टाइप का गाना है निभी वचंदे साइजी जी तो आपकी बहुत अच्छे गाने, चनल चनल पाहर बारे? डाने साहीह जी के साथ हारे बहुत गर के संबन थे वो भी वालाची थे और से ठाथ मेरे पीता जी की बर्सिर में हमेशा हाते थे भर को, हज difाहे थे खुद गाते थे और मेरे खाल कुछ साथ या आठ साज बजाते थे उनको क्यासिकल का बहुत ये था चीखे हुए थे और जो गाने चास्रीय संगीत के आधारी बने पर उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी तर्दे मनाई है तेरे सुरा और मेरे गीत पर उन्होंने जनक जनक पाहिल बनाएं थे आपको गीत कहाँ दिलाओं कुहु कुहु बोले को ये इस उन्ड़ी फिल्म का गाना संगीत कार आदी नारायन राओ ये तो साउथ का था आदी नारायन राओ मुजिक डिरेक्टर थे और उनकी वाइफ उसकी हिरोईन थी और उन्होंने मुझे बुलाया मदराश मैं यहां से चेंदा ही गई और वहने वहां जाके रेकॉर्ड किये गाने तो कुफ को बोले को ये रिया मेरा और रफी साथ का दूए था और सोलो था मेरा यह गाना शास्ती संकीर पर आगा था तो जानकार मुलिग रेटर थे और शाउत में मैं आपको बता हूँ कोई मतलब उठे और जाके मुलिग रेटर बने इसा होता नहीं लोग काफी सीखे हुए दियास किये हुए आप जानकार होते हैं बहुत अच्छे गाने बना है जी एस महिंदर साथ के साथ भी आपके बहुत अच्छे गाने शीरी फरहाद का गाना तो बहुत ही फिमस हुआ था गुजरा हुआ जमाना आता नहीं दुबारा दिया पर उनके साथ बहुत ज्यादा तो मैंने ज्यादा नहीं गाया नहीं पर ग वाज़ी से जान एसा कि उस सब कुछ काम था फिर वो चले गए जाते वड़े कहके गए कि नेक्स तैम मैं आँगा आप जरूर मिलिएगा तो मैं आप के हाँ आँगा मैं दरूर मैं मिलूंगे आप शे और पहरे थे कि मैं अमेरिका में बहुत खुश रहता हूं और सब के साथ मेरे बहुत अच्छी यादे भी रही और शंकर जैखिशन आपके साथ बरसाथ फिल्म से जुड़े राजकापूर जी के साथ और आपके साथ तो बहुत लंबा साथ रहा शंकर जैखिशन जी का मुझे लगता हैं उनके बहुत गाने गाये हैं उनके हर गाने में मुझे कुछ अच्छी बात लगती थी नयापन लगता था और वो भी दोनों थेना अलग-अलग ताइब का म्यूजिक करते थे तो बहुत अच्छा लगता था और संकर भी जैखिशन जी खासरत साहब और हम सब का मतलब एक ऐसा गूप था कि रिकॉर्डिंग करते थे फिर खाना खाने जाते थे और बहुत अच्छा लगता था काफी काम किया उनके दी वो घर आया मेरा परदेशी जो गाना ये सुना अमने कुसकी रिकॉर्डिंग बहुत लंगी हुई थी हां काफी लंगी अर दूसरे दिन अर्ली मॉर्लिंग तीन साड़े दिन वजी खतम हुआ अच्छा चुकि उसमें मनादा का भी जाना था मेरा मेरा तो छुटा सा पार्ट था पर उसके बाद मनादा का जाना था जिन्दी जिन्वेजिश पर देर हो गई थी और हम लोग बैठे रहे गाते र लगते पर कुछ़ुकि ला अनुके साथ जल गाने जो थे मुझे बहुत अच्छा लगता है पर नोगो का इतना मिलन क्ये वह गखने होते दुटा था मधी सृ रहे इनि चुन्दि सम फ्लगोरि चुबिरी mist, भरधिए गटममार रेक्षी था के साथ तो ऊपने इन बहुत पर हम लोगों का इतना मिलना हो दो लाना नहीं अदैने जालने साम मीन थे थे वो बात्षी तो बहुत कम करते थे और जो करते थे वो बहुत अच्छी जाज़ते बात करते थे और ये दो ऐसे मैंने हमारे प्लिवेक्सिंगर देखे जो किशुर्दा और आपने रफी साथ दोनों को खाने का बहुत शौग था और तम्माकू, सीग्रेट, चरा बोगरा पुछ नहीं, कुछ भी नहीं, खाना तो ये उनका शौग था, ये बहुत कम नजर आता है इस तरह देदी किश ओर कुमार जी के बारे कुछ बटाईए हूँ सबसे पहले उनका भी पहला गाना और मेरा भी उनके साथ पहला गाना जिदी पिच्चर में हुआ था जिसका में जिदी चेंचर ब्रकाजी का था और वो गाना था ये कौन आया तो वो गाना हमने सबसे पहले गाया, और फिर हम पगों की जमती थी, बात करना, हचना बहुत हासा थे थे, और अथा ज़ता था एंगे पास जाना, जाते बद भी उनका मजद चलता जयता था, तो गाना मुझ्छिर हो जाता था, मैं जो उपसर बीच में कुछ और गाना गान इसना थरते थे थे हम लोग, सब हस्ते रेते हैं, क्या कहूं में लोग अवसरत आशे थे, एक से बढ़ करें, हर मुजिक डिरेक्टर का अपना स्टाइल था, और ये भी एक अच्छा ही थे उनमें, कि किसी और की पिक्टर अगर चली, और मुजिक उनको अच्छा लगा, तो अच्छा मुजिक डिया है, जो बहुत मुश्किल बात है, किसी को अच्छा कहना, और वोगी काम करने वाला आजमी, मिलता नहीं, जो कहते भी होंगे, तो दूख से कहते होंगे, और मुझे याद है, कि हमारे यहां के जत्पा करके मुजिक डिरेक्टर से, वो थे मराथी, और उन्होंने एक बड़ी माँ पिक्चर की थी, जो मास्टर विनायक थे, उनकी फिल्म थी, मैं उनकी कमपणी में नोकर थी, और बड़ी माम में नूर जहां जी हिरोईन थी, तो उन्होंने कुछ गाने बनाय थे, और एक गाना नूर जहां जी का, मास्टर गुलामा एजर जी ने सुना और वो तो दक्ता जी के घर गए, और घर जाके उनोंने कहा कि कि आपने इस गाने में जो सुर लगाया है वो दिया जगा कि आप मुझा ऐसा मैंने कभी सुना ही नहीं इस सखा की त्यून मैंने सोची भी नहीं और सुनी भी दें अल्ला आपको लंबी उम्र दे और आप ऐसा ही काम करते रहें मैं तो इतने खुश हुए थे त्यूकर मुझे के दक्ता साब ने कहाँ पर देखो मुझे उन्होंने घदा के इस गाने की तारिश की सुर्ट इतने लोग हमारे साथ काम करें सभी अच्छे लोग और सब के साथ म मेरा बहुत अच्छा था मेरा जंगड़ा उगरा एंदो बत्रा मैं लड़ी हूं पर माद में ठीख हो गया अच्छा दीदी आपको कभी जुझलाथ हुई जिसे कोई साजिंदा न बजा रहा हुए या कभी कोई सूर से बठक लिया हुए कुछ ऐसा ने वो तो होता रहता ह क्या होती थी कि पूरा गाना गाना पड़ता था आज हो रहा है आज कल आप एक एक बोल्ड रिकॉर्ड कर सकते हैं एक लाइन कर सकते हैं वो जोड़ दिया जाता है आपको कमों मेजिक भी ऐसा ने उटा है जिदी आप से बात करके बहुत अच्छा लगा आपने इतना इसके लिए हम आपके बहुत आभाली है हमारे सबिवार को है प्रडाम करती हूं और माध खुशी होई हैं आप सब लोग ऐसे ही अथ्छे पाम करते रहें और धिली संपूर्ण संगीद की वर से आपको जनदीन की बहुत बहुत शुपकाम रहे हम सभी की यही कामना है कि आ आप स्वस्त रहें प्रिसंद रहें और हमेशा आपका स्नी हमें इसी तरह मिलता रहें